Hindi Bolegi चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों ने कई बार बच्चों में या बड़ों में देखा होगा कि उनकी नाक से अचानक खून बहने लग जाता है, जिसे नकसीर फूटना कहते हैं। अक्सर इस दुनिया में 60% लोगों के साथ ये कभी न कभी जरूर होता है, लेकिन ये कोई नहीं जानता कि ऐसा क्यों होता है, अचानक से नकसीर क्यों फूटती है और नाक से खून क्यों बहने लग जाता है। तो चलिए आपको इस वीडियो में पूरे विस्तार से समझाते हैं कि ऐसा क्यों होता है। यह तो आप लोगों को पता होगा कि हमारी नाक के अंदर बहुत सारी छोटी-छोटी रक्त वाहिकाएं होती हैं जो एक पतली सी झिल्ली के द्वारा ढकी हुई होती हैं ताकि वो सुरक्षित रहे। और जब ये पतली झिल्ली फट जाती है तभी हमारी नाक से अचानक खून निकलना शुरू हो जाता है, जिसे नकसीर फूटना कहते हैं। और नकसीर दो तरह से फूटती है, एक अंदर की तरफ और एक बाहर की तरफ। जब आपकी नकसीर अंदर की तरफ फूटती है तो आपकी नाक में एकदम से खुजली होने लग जाएगी और बहुत सारा दर्द भी होगा और अंदर ही खून बहने लग जाएगा। और जब आपकी नकसीर बाहर की तरफ फूटती है तो आपकी नाक से बाहर की तरफ अचानक खून निकल आता है और उस समय आपको हल्की खुजली तो होती है लेकिन ज़्यादा दर्द नहीं होता। इन दोनों को ही नकसीर फूटना कहते हैं और ऐसा मुख्यतः कई कारणों की वजह से होता है। चलिए जानते हैं नकसीर फूटने के कारण। नंबर एक, जब बहुत ही ज़्यादा ठंड हो और आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही हो तब भी आपकी नाक से खून निकल सकता है। नंबर दो, जब आप बहुत ज़्यादा ऊंचाई वाली जगह पर होते हैं जैसे कि पहाड़ आदि, और वहां पर सांस लेने के लिए पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन न हो तब भी आपकी नाक से अचानक खून निकल सकता है। नंबर तीन, जब बहुत ही ज़्यादा गर्मी हो और गर्म हवाएं चल रही हो। गर्मियों में जब गर्म हवाएं चलती हैं तब ऐसा कई लोगों के साथ होता है क्योंकि गर्म हवा सूखी होती है और वह नाक की पतली झिल्ली को फाड़ देती है। क्योंकि जब सांस के द्वारा बार-बार गर्म हवा अंदर जाएगी तो आपकी नाक की पतली झिल्ली इतनी गर्मी को नहीं झेल पाएगी और वह सूख कर फट जाएगी, जिसकी वजह से आपकी नाक से खून निकल आएगा। नंबर चार, कई बार नाक पर एकदम से मुक्का लगने या किसी अन्य तरीके से अचानक नाक पर चोट लगने की वजह से भी यह पतली झिल्ली फट जाती है और आपकी नाक से खून बहने लग जाता है। और अगर आपकी नाक से लगातार खून बहने लग जाए तो फिर समझ लेना कि आपकी नाक में कोई जख्म है या फिर कोई इन्फेक्शन है या आपको एनीमिया हो गया है या आपको हार्ट अटैक आने वाला है, तो पहले ही सचेत हो जाएं। नाक में से अचानक खून निकलने के मुख्यतः यही कारण है। अगर आपकी नाक से एक बार खून निकलकर रुक जाता है तो समझ लेना कि कोई बड़ी समस्या नहीं है, लेकिन अगर आपकी नाक से खून लगातार निकल रहा है और रुक नहीं रहा तो सोच लेना कि आपको कोई गंभीर समस्या है और फिर आपको किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाना चाहिए।
चलिए अब आपको बताते हैं कि नॉर्मल नकसीर को कैसे ठीक करें। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप बर्फ लेकर लगातार चार से पाँच मिनट तक नाक की ठंडी सिकाई कर सकते हैं, इससे आपको जल्दी आराम मिलेगा। प्याज को घिसकर उसका रस निकाल लें और फिर उस रस को अपने अंगूठे पर लगाकर नाक से सूंघ लें, इससे आपकी नाक से खून आना बंद हो जाएगा। विटामिन ई के कैप्सूल लेना शुरू कर दें। अगर आपको नकसीर की समस्या रहती है तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना शुरू कर दें। कम से कम एक दिन में आठ गिलास पानी पीना शुरू कर दें। इन सभी उपायों से आप नकसीर से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।